बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय किचन. आज हम बहुत ही आसान तरीके से सूरत का फेमस anda ghotala बनाएंगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनता है। anda ghotala बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड है, जिसे लोग बहुत ही शौक से खाना पसंद करते हैं। इसे पाव के साथ खाया जाता है और ये गर्मा-गर्म बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपको किचनसे जल्दी से छुटकारा पाना हो और कुछ बढ़िया टेस्टी सा भी खाना हो तो आप ये anda ghotala की रेसिपी स्किप करे बिना ज़रूर से देखिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे बड़ा सा तवा ले लिया है क्योंकि हम ये बिल्कुल Street Style बना रहे हैं। अगर आप चाहो तो इसे पैन में और कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच तेल ले लेंगे और इसमें हम दो प्याज को बारीक काट के डालेंगे और साथ ही में हम दो टमाटर को भी बारीक चॉप करके डाल देंगे। एक बार हम इसे अच्छे से हिला लेंगे ताकि नीचे से ये चिपके नहीं। अब हम टेस्ट के मुताबिक नमक डाल देंगे ताकि हमारे प्याज और टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसे एक मिनट तक पका लेंगे। एक मिनट के बाद हमारे टमाटर और प्याज सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसे पाव भाजी मैसर से अच्छे से दबा लेंगे ताकि इसकी अच्छी सी ग्रेवी हो जाए। तो देखिए हमारे टमाटर और प्याज अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम आगे के मसाले डालेंगे। एक चम्मच हम अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। पाँच से छः हरी मिर्ची को बारीक चॉप करके डालेंगे। हरी मिर्ची आपको ज़रूर से डालनी है क्योंकि इसका टेस्ट anda ghotala में बहुत ही अच्छा आता है। दो चम्मच जितना हम हरा लहसुन बारीक काट के डाल देंगे। हरा लहसुन अगर ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधी चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और एक चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। ये मैंने एवरेस्ट का चिकन मसाला लिया है। आपके पास जो भी अवेलेबल गरम मसाला हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे से हिला लेंगे और मसाले डालने के टाइम पे हमें गैस की फ्लेम को स्लो ही रखना है ताकि ये नीचे से चिपक ना जाए। मसालों को हम एक मिनट तक पकने देंगे। अगर आपके पास ऐसी बड़ी लोहे की कढ़ाई ना हो तो आप घर की नॉर्मल कढ़ाई, नॉनस्टिक पैन या तो तवे में भी ये आप anda ghotala बना सकते हैं। एक मिनट के बाद हम इसमें बॉयल अंडे डालेंगे। बॉयल अंडों को हम इस तरीके से ऊपर से ही डायरेक्ट ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं चार अंडों को इस तरीके से ग्रेट कर लूँगी और इस वक्त हम गैस की फ्लेम को स्लो ही रखेंगे। फिर से हम एक चम्मच इसमें तेल भी डाल देंगे और अच्छे से इसे हिला लेंगे ताकि नीचे से लग ना जाए। अब हम इसमें एक कप जितना पानी डाल देंगे और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। इसे हम थोड़ी थिक ग्रेवी जैसा ही बनाएंगे, तो वो हिसाब से हमें इसमें पानी ऐड करना है। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, पर मुझे इसमें थोड़ा सा पानी कम लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा और पानी इसमें ऐड करूँगी और फिर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे ताकि हमारे मसाले अंडे के साथ अच्छे से पक जाए।
तो देखिए तीन से चार मिनट के लिए हमने इसे पका लिया था और ये हमारा रेडी हो गया है। देखिए यही थिकनेस की हमारी ग्रेवी होनी चाहिए। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और फिर हम हरा धनिया डाल देंगे। एक बार इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और अब हम ये अंडा ग्रेवी को एक बाउल में निकाल लेंगे। तो मैंने ये सारी ग्रेवी को ये बाउल में निकाल लिया है। अब हम आगे की प्रोसेस करेंगे। अब हम हाफ फ्राई बनाएंगे। तो वही तवे में हम एक चम्मच बटर डालेंगे और साथ ही में हम इसके साथ एक चम्मच तेल डालेंगे। अब इसमें हम अंडा तोड़ लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है और इसमें हम टेस्ट के मुताबिक थोड़ा सा नमक डाल देंगे और हाफ फ्राई हमें ऐसे कच्चा पक्का ही थोड़ा फ्राई करना है। अंडे को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। तो देखिए हमारा हाफ फ्राई बनके तैयार हो गया है। तो अब हम ये गर्मा गर्म ग्रेवी में ये गर्मा गर्म हाफ फ्राई भी डाल देंगे और तवे में जितना भी तेल और बटर है वो भी हम इसमें साथ में ही डाल देंगे। तो अब हम ये गर्मा गर्म अंडा ग्रेवी के साथ गर्मा गर्म हाफ फ्राई को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस एक चीज़ का ही हमें ध्यान रखना है कि जब भी हम हाफ फ्राई अंडा ग्रेवी में डालते हैं तब हमारी अंडा ग्रेवी भी बिल्कुल गर्मा गर्म ही होनी चाहिए, तभी जाके हमारा हाफ फ्राई इसमें अच्छे से मिक्स होगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी देगा। स्ट्रीट पे भी हम जब खाने जाते हैं तब anda ghotala बिल्कुल यही स्टाइल से ही बनाते हैं और ये बहुत ही बढ़िया टेस्ट का लगता है। तो गर्मा गर्म ग्रेवी में हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा anda ghotala बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम वही तवे में ही थोड़ा सा तेल डाल के पाव को भी फ्राई कर लेंगे। ऐसे मसाले वाले ही तवे के ऊपर पाव फ्राई करने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो चलिए गर्मा गर्म पाव के साथ हम गर्मा गर्म anda ghotala सर्व करेंगे। बहुत ही लजीज और शानदार हमारा anda ghotala बनके यहाँ पे तैयार हो गया है और देखते ही खाने का दिल हो जाए ऐसा ही anda ghotala हमारा बना है। anda ghotala की बहुत ही आसान रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है, तो आप इसे एक बार ज़रूर से बनाइएगा। थोड़ा सा हम इसके ऊपर चीज़ ग्रेट कर लेंगे, थोड़े हरे धनिए से हम इसे गार्निश कर लेंगे और थोड़ा सा हम मेयोनीज भी इसके ऊपर गार्निशिंग में डालेंगे। चीज़ और मेयोनीज टोटली ऑप्शनल है, चाहो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ी सी कटी हुई प्याज और टोमेटो केचप के साथ हम ये anda ghotala को सर्व करेंगे, जैसे ये स्ट्रीट में सर्व किया जाता है। anda ghotala बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड में से एक है, ये सबको बहुत ही पसंद आता है और बहुत ही आसान सी रेसिपी मैंने आपके साथ इसकी शेयर की है। तो हमेशा की तरह मेरी रेसिपी आपको यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरी Channel Pe आप नए हो तो मेरी Channel को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और साथ में रहे बेल आइकन को भी आप ज़रूर से दबा दीजिएगा, क्योंकि मेरी Channel Pe आपको ऐसी ही आसान आसान रेसिपी मिलती रहती है। सो इंशाअल्लाह मिलते हैं एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, Happy Cooking.